और दोस्तों कैसे हो आप वेलकम तु ट्रैकिंटेक न्यूज नंबर 176 जी आज थोड़ा बाहर हूं आप देख रहे हैं पीछे की तरफ यह दिल्ली का इंटरनाशनल एरपोर्ट है पूना से अभी जस दिल्ली आया हूं और जो भी आप न्यूज आने वाले हैं वो तो आपक के लिए तो दोस्तों जैसे जैसे होगा वैसे वैसे न्यूज रेकॉर्ड करूंगा और आप तक पहुंचाओंगा तो फ्रेंट्स लेट्स गेट स्राटी और एक बात कह दू दोस्तों हम इतना आप तक टेक न्यूज पहुचाते हैं किधर भी हो कुछ भी कर रहे हो लेकिन हर रोज टेक न्यूज पहुचाते हैं उसके लिए एक लाइक तो बनता है चलिए दिखाईए थोड़ा प्यार हमारे एफट्स को सराइए एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिए चलिए दोस्तों बढ़ते हैं पहली न्यूज की तरफ यह अभी जा रहा हूं मनेसार में ग्र याने Nokia X6 जिसके लिए लाखों लोग रुके हुए थे इंडिया में कि कब आने वाला है और फाइनली लांच होने वाला है ऑगस्ट 21 को मीडिया इन्वाइट्स बेच दिये हैं हमडी ग्लोबल ने तो दोस्तों यह फोर आ रहा है यह डेफिनेट है इस तेम पता नहीं कितन जो कि उस रेंज में अब बहुत सारे अच्छे कॉम्पिटिशन आ गए है इसपेशली अब तो मी एटू आने वाला है उसके मितलब लांच हो गया आज ही लांच हो रहा है उसके बाद में ऑनर प्ले है और ऐसे बहुत सारे दूसरे फोन भी आ गए है तो शायद जो मार्के अगर दो महिने पहले लांच किया होता एक सिक्स तो बहुत जबर्दस होता जरूर कमेंट में बताइएगा आपको क्या लगता है दोस्तों कली मैंने आपको बताया था कि वीवो का नेक्स और वीवो वीना इंगे मिल रहा आपको 1947 में फ्लैशल के उपर सभी के फ्रीडम से इसके उपर ये फाइजी वाला जो फोन है वो फ्लैक्षिब लेवल का है 29,999 उसका 6GB और 64GB वाला वर्जन है उसके उपर देने वाला है 2000 इंसरेंट ओफ फ्रीडम सेल जो है फ्लिपकर्ट का फुस्वग सो फ्लिपकर्ट का फ्लिपकर्ट का फ्रीडम सेल चालो होगा 10 से ल उस पर 500 रुपए डिसकाउंट और 4GB 64GB कोलकॉम्स डेबरें 636 वाला जो है जो आपको मिलता है 12,999 को वो मिलेगा 12,499 को और दोस्तों हो गया है अब खतम लाँच इवेंट मी A2 का और फाइनली प्राइज अनॉंस हो गई है जिया साड़े सत्रा आजार नहीं है 500 रुपए है मी A2 की प्राइस और यह 9th August से लाँच होगा आप प्री ओर्डर कर पाएंगे तो overall अच्छा है दो चीजे सबसे ज़्यादा अच्छी है मी A2 के बारे में और वो है कैमेरा सबसे ज़्यादा कैमेरा तो लाँच इवेंट में सबसे ज़्यादा मनु कुमर जैन ने बात की वो थी सिर्फ कैमेरा की और दूसरा बड़ा एडवांटेज है एंड्रोइड वन ओविएसली इसका पूरा डीटेल्ड रिव्यू हम करने वाले है उसके लिए जरूर रुकिएगा और आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं कि हमारे चैनल को तो जरूर कर दीजेगा और सा हूँ आया हूँ लांच इवेंट हुआ है सो दाट्स कुडोस तो शाओमी जिन्होंने अरेंज के यह देखिया आप देख रहें इदर यह जो है पता नहीं दिख रहें आपको यह रेखिये चलिया बढ़ते अगले निउस की तरफ दोस्तों तो फोर्टनाइट के जो फैन् कुछ थोड़ी ठीक ठाक ही खबर है क्योंकि फोर्टनाइट इन फैक्ट डेवलेपर्स ने फोर्टनाइट का कुछ कोड एकसेस किया और उसके उपर से ऐसे पता चला कि भाई फोर्टनाइट जो है सिर्फ हाइएंड प्रोसेसर को सपोर्ट करेंगा उत्ता ही नहीं सब्सक्राइगन 660 हो जिसके उपर मी एटू है वो फोर्टनाइट नहीं खेल पाएगा और दोस्तों आज वालकॉम ने अनॉंस कर दिया है उनका स्नाइब्रेगन 670 प्रोसेसर और एक नया प्रोसेसर आ रहा है मिड रेंज में यह जो है यह 630 यह 660 का सक्सेसर होने वाला ह 10-nanometer LPP technology पर आधा रित है और अगर performance की बात करेंगे तो 15% performance improvement मिलेगा 660 के उपर साथ में graphics में improvement होगा कुछ 25% overall this will be a good मतलब जैसे 660 था performance based था गेमिंग के लिए अच्छा था वैसे होने वाला है powerful chipset होने वाला है लेकिन 710 के नीचे होने वाला है और दोस्तों WhatsApp की तरफ से भी एक खबर आ रही है कुछ दिनों पहले मैंने कहा था कि restriction आ गया है आप कितने forwards कर सकते हो अरड़ी forward label तो दिखता है लेकिन अभी तक ऐसे हो रहा था कि आप forward कर सकते थे 20 लोगों तक लेकिन आप ऐसा नहीं है इंडिया में आप सिर्फ 5 forwards कर पा जाओगे उससे ज्यादा नहीं यह किया है WhatsApp ने especially इंडिया में क्योंकि जो fake news बहुत fast बढ़ती है वो बढ़नी नहीं चाहिए globally यह limit 20 का है लेकिन इंडिया में है 5 का चलिए दोस्तों तो खतम करते हैं आज की news जिहां जरूर बताइएगा कैसे लगा आपको जैसे मैंने कहा कुछ भी हो जाए मैं किधर भी हूँ आप तक tech news 100% हर रोज पहुचेगी जिहां थोड़ी ज्यादा ऐसे करते रहेंगे लेकि news लाने की आप तक तो like करना मत बुलिए चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो तक